Welcome to Info6. आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा आप इंडसइंड बैंक के डेबिट कार्ड को कैसे ब्लॉक कर सकते हो ऑनलाइन। अगर आपके कार्ड खो गया है या चोरी हो गया है तो आप इजीली ब्लॉक कर सकते हो। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, इंडसइंड बैंक के जो इंटरनेट बैंकिंग है वहाँ पे लॉगिन करना है। आप चाहो तो जो मोबाइल बैंकिंग है वहाँ से भी आप कार्ड को ब्लॉक कर सकते हो, लेकिन आज मैं आपको जो प्रोसेस दिखाऊंगा वो इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू। तो यहाँ पे मैंने लॉगिन पे क्लिक कर लिया है। यहाँ पे देखिए यूज़र नेम एंड पासवर्ड देने को बोल रहा है, तो यहाँ पे यूज़र नेम एंड पासवर्ड देना होगा। तो मैंने यहाँ पे लॉगिन कर लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हो लॉगिन करने के बाद कैसे दिखता है। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे ऑप्शन है, लेकिन आपको सिर्फ एक ही ऑप्शन पे क्लिक करना है। वो यहाँ पे देखिए ऊपर एक ऑप्शन है सर्विस रिक्वेस्ट का, तो जो सर्विस रिक्वेस्ट का ऑप्शन है यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। तो मैंने क्लिक कर दिया है सर्विस रिक्वेस्ट पे। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन हैं। यहाँ से देखिए जो डेबिट कार्ड का ऑप्शन है वहाँ पे क्लिक करना है। Then आप इजीली कार्ड को ब्लॉक कर सकते हो एंड री इश्यू कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए डेबिट कार्ड रिक्वेस्ट का जो ऑप्शन है, यहाँ पे एक ऑप्शन है नोटिफाई लॉस्ट और स्टोलन कार्ड। तो ये जो ऑप्शन है यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करके आप कार्ड को ब्लॉक कर सकते हो। तो चलिए मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया है। यहाँ पे अकाउंट नंबर शो कर रहा है। उसके बाद गो पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपके अकाउंट पे जो कार्ड एक्टिव है वो शो करेगा, तो वो कार्ड को आप सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे जो दोनों ऑप्शन है लॉस्ट स्टोलन, तो आप यहाँ से किसी भी एक ऑप्शन को चूज कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन है रीइश्यू येस और नो, तो आप इस कार्ड को ब्लॉक करके नया कार्ड ले सकते हो। तो अगर आप नया कार्ड लेना चाहते हो तो आप येस पे क्लिक कीजिए। अगर आप नहीं लेना चाहते हो नया कार्ड तो नो पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद सबमिट पे क्लिक करना होगा। तो चलिए मैंने यहाँ पे नो पे क्लिक कर दिया है, क्योंकि अभी नया कार्ड नहीं लेना है, क्योंकि नया कार्ड लेने से फिर से चार्ज कटेगा। तो यहाँ पे डेबिट कार्ड नंबर दिखा रहा है एंड यहाँ पे जो रीज़न मैंने दिया है वो लॉस्ट दिया है। तो मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया एंड यहाँ पे आप देख सकते हो एक सर्विस रिक्वेस्ट नंबर मिल चुका है एंड कार्ड ब्लॉक हो चुका है। तो अभी अकाउंट पे कुछ भी कार्ड एक्टिव नहीं है। तो आप इस प्रोसेस को फॉलो करके इजीली इंडसइंड बैंक के डेबिट कार्ड को ब्लॉक कर सकते हो। आपको बैंक जाने की ज़रूरत नहीं है एंड कस्टमर केयर पे कॉल करने की भी ज़रूरत नहीं है। घर बैठे आप ऑनलाइन कर सकते हो। तो ये बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। अगर आपके पास इंडसइंड बैंक का अकाउंट है तो आप इस प्रोसेस को देख के कर सकते हो। अगर आपके किसी भी फैमिली या फ्रेंड के पास इंडसइंड बैंक का अकाउंट है तो आप उसके साथ ये वीडियो शेयर कर सकते हो। अगर आपको और भी कुछ जानकारी चाहिए तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट पे बता सकते हो, मैं आपके सारे क्वेश्चन का आंसर दूंगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। इस तरह का और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल Info6 को सब्सक्राइब कीजिए एंड इस वीडियो को जरूर लाइक एंड शेयर कीजिए।